अगली जो हम मेथड को डिफाइन करके देखने वाले हैं that is called L U method. और एल यू मेथड क्या होता है उसको हम देखेंगे। LU decomposition method में किस चीज़ को किस तरीके से डिकम्पोज किया जाता है and how it works. Let's look into our screen now. तो इस मेथड का नाम है LU decomposition. मैं सिर्फ आपको बेसिक्स इसकी बताऊंगा, then it would be easier for you, क्योंकि आपकी असाइनमेंट भी थी और आपने इसको परफॉर्म भी किया था। सो LU decomposition method क्या होता है? LU decomposition के अंदर जो L and U है इसका क्या मतलब है, पहले मैं आपको वो बताता हूँ। आप बेसिकली आपको पता है कि जब हम कोई सिस्टम ऑफ इक्वेशन लिखते हैं तो A X is equal to B होता है उसके अंदर, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो A है वो मैट्रिक्स ऑफ कॉफिशेंट है, X जो है वो X और Y वेरिएबल्स का कॉफिशेंट होता है, और B जो है वो आपके पास कॉन्स्टेंट्स का मैट्रिक्स होता है, सॉरी मैट्रिक्स होता है। सो L एंड U क्या है? अब जब आप A को यानी कि A को डिकम्पोज करें लोअर ट्राइंगुलर में, यानी कि आप लोअर ट्राइंगल में इसको डिकम्पोज करें कि ऊपर वाले सारे जीरो हो जाएं, this one this one this one, and जो इसको नाम दें वो होता है L। और इसी को जब आप A को अपर ट्राइंगुलर में भी कर सकें, इसको हम इस तरीके से लिख देते हैं कि अपर ट्राइंगुलर में सारे नंबर हैं, नीचे सारे जीरो हो जाएंगे। सो हम लोअर और अपर दोनों के अंदर मैट्रिक्स को कन्वर्ट करते हैं एंड then we सी कि हमारे पास जो वैल्यूज हैं वो कौन सी आती हैं। Then we solve the system of equation using different techniques. अब जो ए है यहाँ पे, A is equal to L U, यानी कि लोअर एंड अपर के अंदर, और डिकम्पोजिशन का मतलब होता है बड़ी चीज को तोड़ के छोटे हिस्सों में डिवाइड करना। So decomposing A into lower and upper triangular matrix and then X is equal to B. अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास क्या बता रहा है, L U into X is equal to B. इस तरीके से हमारे पास इक्वेशन बन रही है, बट we will see कि ये हमारे पास क्या आंसर देगा ये वाली चीज़। और आपको भी पता है जब हमने A X is equal to B को रिजॉल्व किया था, then we had to take the A inverse and then multiplying by B. तो ए इनवर्स के लिए क्या ज़रूरी था, determinant of A, and then we found the inverse, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास अब जब ने x को फाइंड आउट करना है, then we have to see कि किस तरीके से x यानी कि हमारा वेरिएबल का मैट्रिक्स जो है हमें मिलता है। मैं यहाँ पे दोबारा से एक इक्वेशन लिखूंगा and then we will try to resolve that equation using the same formula, और उस इक्वेशन में हम lower and upper decomposition matrix बनाएंगे। X plus two y plus z is equal to nine, two x plus three y plus z is equal to sixteen, then we will see minus x plus y minus two z is equal to minus one. ये मेरे पास इक्वेशन आ गई है। इस इक्वेशन को मैं डायरेक्टली L और U के अंदर कन्वर्ट कर रहा हूँ जो मेरे पास आएगा। तो रो ऑपरेशंस और बाकी ऑपरेशंस आपको पता होने चाहिए किस तरीके से परफॉर्म करने। I will just write down कि हमारा जो मैट्रिक्स है वो बनता है one two minus x, sorry minus one वन टू माइनस वन, फिर आता है two three one and then one one minus two, ठीक है। और हमारे पास ये एक मैट्रिक्स आ गया और दूसरा मैट्रिक्स हमारे पास बनता है एक्स वाई जी। तीसरा मैट्रिक्स हमारे पास जो कॉन्स्टेंट्स का है वो है नाइन सिक्सटीन माइनस वन, ठीक हो गया। हमने इसके दो हिस्से बनाए हैं, लोअर एंड अपर। लोअर जो है इसका that is equal to one two minus one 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 और यहाँ पे थ्री। और आपको पता है जब लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स बनता है तो ये चीज़ें ज़ीरो होती हैं, ठीक हो गया। दिस इज लोअर। और अगर इसी में से अपर देखें तो अपर वुड बी वन वन टू वन, यहाँ पे आ जाएगा जनाब ज़ीरो, सॉरी ज़ीरो मैं बाद में लिखता हूँ, minus one five and minus three, ठीक है। सो इस तरीके से मैंने ये बना लिया अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। यहाँ तक आपको क्लियर होगी बात, ये कैसे बनने हैं आपको भी पता है कि आप डिकम्पोज करते हैं उसको लोअर एंड अपर के अंदर, और आप इनको कन्वर्ट कर, कर, करके देख सकते हैं कि किस तरीके से आपके पास ये डिकम्पोज होंगे एल एंड यू के अंदर। और इसको डिटेल्ड रो ऑपरेशंस के साथ कन्वर्ट किया जाता है, जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर देखा है, रो ऑपरेशंस जितने भी हमारे पास लगते हैं हम उनकी बेस पे इनको कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, हमने सॉल्व करना है। सॉल्व यहाँ पे अगला स्टेप ये होगा, नंबर टू स्टेप, पहला तो हो गया हमने एल एंड वाई में कन्वर्ट करना है, नंबर टू स्टेप होगा solve the, uh, solve for Y, solve for Y. और इसके लिए आपके पास जो लोअर वाई होता है इज इक्वल टू बी। अगर आप गौर करें, अगर इसको गौर से देखें, आपने लोअर ट्राइंगल के अंदर से वाई को निकालना है और उसको इक्वल टू बी के रखना है। And this is an equation जो linear, uh, sorry, uh, lower and upper decomposition के अंदर स्टैंडर्ड मानी जाती है। से फॉर एग्जांपल आपने इसको रिजॉल्व करना है, that would be L Y is equal to B, और आप फिर इसको अपर ट्रायंगुलर के साथ भी लिंक कर सकते हैं, that is U X is equal to Y. So इस तरीके से हमारे पास हम इसको फिर रिजॉल्व करेंगे, पहले इसको करते हैं and then I will try to refine in a way कि आपको ये इजीली समझ आ जाए। फॉर एग्जाम्पल हमने क्या करना होता है इसमें, हमारे पास से फॉर एग्जांपल एक इक्वेशन है जो लोअर की, लोअर अगर देखें हमारे पास है, ये हमारे पास वैल्यू आ जाती है जनाब पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, इस तरीके से, ठीक है। सो अगर हम ये देखें कि हम फॉलोइंग सिस्टम ऑफ इक्वेशन को मद्देनजर रखते हुए इसको रिजॉल्व करें, uh, for example let's write y one plus zero plus zero is equal to nine, और अगर हम देखें two y one plus y two plus zero is equal to sixteen, और minus y one plus three y two plus y three is equal to minus one. तो बेसिकली हमने क्या बोला है कि जो हमारे पास ये वाला लोअर मैट्रिक्स है इसमें जितनी वैल्यूज़ हैं अगर उसको हम सभी को y कंसीडर कर लें तो that would be equal to our matrix, अ, उसके साथ जो, अ, इक्वेशन हमारी बनती है ए एक्स प्लस बी वाली वो सारी की सारी वैसे आएगी। यानी कि हम पूरे के पूरे मैट्रिक्स को y कंसीडर कर रहे हैं, y one, y two, y three, y one, y two, y three, और इसकी बेस पे इसको रिजॉल्व कर रहे हैं। इसको रिजॉल्व करके हम क्या करेंगे, हम इस इक्वेशन को किसी भी सिस्टम के थ्रू रिजॉल्व करने के बाद वी कैन से कि हमारे पास वाई वन की वैल्यू कुछ आ गई है, वाई टू की हमारे पास कुछ आ गई है और वाई थ्री की कुछ आ गई है, ठीक है। जब हम इनको रिजॉल्व कर लेते हैं यानी कि वाई वन, वाई टू और वाई थ्री को जब हम रिजॉल्व कर लेंगे then we will solve for the other method. वो क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ। फिर हम करेंगे स्टेप थ्री के अंदर सॉल्व फॉर एक्स, ये स्टेप थ्री होगा, इसके अंदर हम करेंगे u x is equal to y, ठीक है। अब हम कहेंगे कि जो हमारा अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है वो हमारे पास वाई के इक्वल है, ठीक है। ये हमने बोला था कि जो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है उसको अगर y को देखें तो हमारे पास ये b के इक्वल है। अब हम देखते हैं upper triangular matrix one two one minus x minus three minus plus five. तो मैं इसको अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को ऐसे लिखूंगा, x one plus two x two plus x three is equal to y one, ठीक है। अब दूसरा है हमारे पास minus x two minus three x two minus x two, wait that was something wrong. तो ये है जी हमारे पास minus x two minus three x three is equal to y two, and then we will see the last one which is five x three is equal to y three. तो अगर आप गौर करें ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हमारा बन रहा है। अब आप सोच रहे होंगे, अगर गौर करें आप, आप सोच रहे होंगे कि पहले हमने रिजॉल्व किया इसको एल वाई यानी कि lower y is equal to B के, फॉर एग्जांपल पहले हमने रिजॉल्व किया L Y is equal to B के, ठीक है, और यहाँ पे हम कह रहे हैं u x is equal to Y. तो अगर आप गौर करें एल एंड यू एक्स जो हमारे पास आता था this is equal to B, ठीक है। सो अगर आप इस इक्वेशन को तोड़ें तो आपको ये वाली दो इक्वेशंस मिलेंगी, and that you can actually see into the lower and upper decomposition method. और अगर आप यहाँ से x one, x two and x three की वैल्यूज़ निकाल लेते हैं तो वो आप सोल्यूशन के अंदर ऐड करके दोबारा से आपके पास y one, y two and y three की वैल्यूज़ भी आ सकती हैं if you add those values here, ठीक है। क्योंकि आपने y one, y two and y three देख ली है, वो यहाँ पे ऐड करें और इसकी बेस पे आप x one, x two, x three की वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। अगर आप ये तीनों चीज़ें कर लेंगे, एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री की वैल्यू निकाल लेंगे, then you can have y one, y two, y three, और इसकी बेस पे आपके पास जो प्रॉपर आपका एक्स वाई जी वाला एक बेसिक सोल्यूशन है वो आपके पास इजीली आ जाएगा। अब आपने करना क्या है, लोअर एंड अपर के अंदर सिंपली इन दो इक्वेशंस को रिजॉल्व करना है, दैट्स इट, ठीक है। और दो इक्वेशन को रिजॉल्व करके आपके पास सारी की सारी वैल्यू आ जाएंगी। मैं इसकी डिटेल में इस वजह से नहीं जा रहा कि थ्योरेटिकली क्यों हम ये सारा काम करते हैं, because I don't want to make, uh, something very critical for you guys. Reason ये होती है कि आपको मेथडोलॉजी पता चल जाए कि U X is equal to Y कर लेना है हमने, और एल यानी कि lower Y is equal to B, जितने भी वैल्यूज़ हैं हमारे पास वेरिएबल की वो सारी की सारी वाई कर लेंगे इस इक्वेशन में, जितनी भी वेरिएबल है हमारे पास, अ, किसी भी चीज़ की वो सारी की सारी एक्स कर लेंगे इस इक्वेशन में। And that's how we resolve this thing. और इसको लोअर अपर डिकम्पोजिशन मेथड बोलते हैं। और डिकम्पोज करने का मकसद ही ये होता है कि आप डिफरेंट चीज़ों को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ लें और हर चीज़ को नाम, फर्जी नाम दे के then you can resolve the equation. That was all about this lower upper decomposition method. आपसे रिक्वेस्ट ये है कि इस पर और डिटेल में थोड़ा सा पढ़ लें ताकि आपका जो असाइनमेंट आपको मैंने दी हुई थी कल भी कि इसको किस तरीके से हम रिजॉल्व करेंगे आपके लिए वो क्लियर हो जाए। If you have any question write down in the comment section, I will try to answer this question again. अगर आपको नहीं समझ आएगी then I can explain after few, um, uh, जो हमारे लेक्चर्स बच गए उसके बाद मैं दोबारा से इसे एक्सप्लेन।